ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। Namaskar दोस्तों, कैसे हैं आप सब? बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल इंस्पिरेशन ऑफ Prerna में। हिंदू धर्म में सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण लगने पर बहुत सारे उपाय किए जाते हैं। कुछ लोग इसे शुभ तो कुछ लोग अशुभ भी मानते हैं। इस साल यानी कि 2020 में साल का आखिरी सूर्य ग्रहण 14 दिसंबर को लग रहा है। वैसे तो धार्मिक दृष्टि से सूर्य ग्रहण को अशुभ माना जाता है, लेकिन ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कुछ काम करने के लिए सूर्य ग्रहण काफ़ी शुभ होता है। कुछ उपाय ऐसे होते हैं जिन्हें सूर्य ग्रहण के दौरान या सूर्य ग्रहण के पहले या बाद करने से आपके जीवन में सुख, शांति, समृद्धि के साथ साथ अच्छा स्वास्थ्य और बहुत सारी बीमारियों से छुटकारा भी मिलता है। शास्त्रों में ऐसा बताया गया है, सूर्य ग्रहण लगने के पहले अपने सारे ही खाने की पकी हुई चीज़ों में आप तुलसी की पत्ती या कुशा रख दें। ऐसा करने से जो अशुभ दोष होता है, सूर्य ग्रहण का जो प्रभाव होता है वो पके हुए खाने पर नहीं पड़ता। सूर्य ग्रहण के दौरान लक्ष्मी स्त्रोत या कनक धारा स्त्रोत का, का पाठ करना बहुत ही शुभ माना जाता है। ऐसा करने से आपको हर तरह के पैसे की समस्या से तो छुटकारा मिलता ही है, साथ-साथ अगर आपके सर पे कर्ज का बोझ होता है तो वो भी कम होने लगता है। धन प्राप्ति और धन संचय करने के लिए भी कनक धारा स्त्रोत को हमारे शास्त्रों में सर्वोत्तम बताया गया है, जिसका पाठ आपको सूर्य ग्रहण के दौरान करना चाहिए। सूर्य ग्रहण के पहले ही थोड़ा सा तिल, गेहूं और चना दान करने के लिए निकालने और सूर्य ग्रहण हट जाने के बाद इसका दान कर दें। ऐसा करने से राहु और केतु का दुष्प्रभाव तो कम होता ही है, साथ-साथ आपको इससे जीवन में बहुत सारी तरक्की भी मिलती है और समाज में मान सम्मान भी बढ़ता है। ये करियर में ग्रोथ के लिए भी काफ़ी अच्छा माना जाता है। सूर्य ग्रहण खत्म होने के बाद शमी का पेड़ लगाना घर में बहुत ही शुभ माना जाता है। ऐसा कहते हैं कि ऐसा करने से शनि का दुष्प्रभाव तो कम होता ही है, साथ-साथ शमी का पेड़ सूर्य ग्रहण के बाद अपने घर में लगाने से आपके घर में देवी देवताओं का वास होता है। घर में सुख शांति समृद्धि की कभी कमी नहीं होती और आपके जीवन में धन संबंधित जो भी परेशानियां होती हैं वो समाप्त हो जाती। सूर्य ग्रहण खत्म होने के बाद घर में श्री यंत्र की स्थापना करना भी बहुत ही शुभ माना जाता है। ऐसा कहते हैं कि ऐसा करने से आप पर माँ लक्ष्मी की कृपा सदैव के लिए बनी रहती है। आपको सूर्य ग्रहण शुरू होने के पहले ही अपने घर में श्री यंत्र लाकर रख लेना है और सूर्य ग्रहण खत्म होने के बाद उसे अपने पूजा घर में स्थापित कर देना है। और उसके बाद हर दिन सुबह शाम जिस तरह आप रोज़ अपने घर की पूजा करते हैं उस तरह श्री यंत्र की भी पूजा करनी है। ऐसा करने से आपके जीवन में कभी भी कोई धन संबंधित परेशानियां नहीं आएंगी और आपके घर में सुख शांति समृद्धि का वास होगा। स्वास्थ्य लाभ के लिए सूर्य ग्रहण के दौरान महामृत्युंजय मंत्र का जाप करना बहुत ही शुभ माना जाता है।
ऐसा करने से आपको स्वास्थ्य लाभ तो होता ही, साथ साथ अकाल मृत्यु और किसी भी तरह की महामारी से भी आपको हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाता है। सूर्य ग्रहण के दौरान आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करना भी बहुत ही शुभ माना जाता है। ऐसा करने से आपके ऊपर सूर्य का प्रभाव पड़ता है, जिसकी वजह से आपको करियर में अच्छी ग्रोथ मिलती है, जीवन में बहुत तरक्की, यश, कीर्ति, लाभ सब कुछ मिलता है। तो ये है कुछ बहुत ही आसान उपाय जिन्हें सूर्य ग्रहण वाले दिन ज़रूर ज़रूर करना चाहिए। इनको करने से आपके जीवन में सुख, शांति, समृद्धि के साथ साथ बहुत सारा स्वास्थ्य लाभ और यश और कीर्ति भी आता है। इन उपायों को ज़रूर ज़रूर करके देखें, आपको फ़र्क खुद पता चलेगा। धन्यवाद। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा।